प्यारे बच्चों आज हम भारत का धोज फैराएंगे कविता का अध्यान करेंगे कविता के कवी सोहनलाल द्विवेदी है बच्चों इस कविता में छोटे बच्चों की अभिलाशाएं उनका दरडविश्वास, साहस और निडरता के बारे में बताया हैं कि वे देश के लिए तयार हैं आओ अब हम कविता पढ़ते हैं हम नन्ने नन्ने बच्चे हैं नादान उमर के कच्चे हैं पर अपनी धुन के सच्चे हैं यहां पर जो रंगिन शब्द दिये हैं उनका अर्थ है नादान मासुम उम्र उमर धुन लगन कवी ने बच्चों के मन को मन की बात को उजागर किया हैं वे कहते हैं हम छोटे छोटे मासुम बच्चे हैं हमारी लगन सच्ची है जननी की जे जे गाएंगे भारत का धोज फैराएंगे जननी जन्म देने वाली मा धोज धोजा पता का जिसने हमें जन्म दिया हैं जो हमारी हैं उसका गुनगान गाएंगे भारत का धोज अर्थाद जन्डा फैराएंगे अपना पत कभी ने छोडेंगे अपना परण कभी ने तोडेंगे हिमत से नाता जोडेंगे पत राष्टा या मार्ग परण परतिग्या वाइदा हिमत साहस वहोंसला बच्चे कहते हैं कि हम सबने ये परतिग्या की है कि हमने जो रास्ता चुना है उसको हम कभी नहीं छोडेंगे और अपनी परतिग्या कभी नहीं तोडेंगे हम हिमगिरी पर चड़ जाएंगे भारत का धोज फैराएंगे हेमगिरी वर्फ से ढका हुआ पहाड या हिमाले परवत धवज जंडा हम हिमाले परवत पर चड़कर भारत का जंडा फैराएंगे हम भैसे कभी न डोलेंगे अपने ताकत को तोलेंगे साहस की बोली बोलेंगे भैं डर डोलेंगे अपने निश्चे से हटना वह विचलित होना हम डर के आगे कभी भी अपने आपको पीछे नहीं करेंगे हम सब को मिलकर आगे आना हैं और हम आगे आएंगे और अपना साहस दिखाएंगे पग आगे सदा बढ़ाएंगे भारत का धवज फैराएंगे पग कदम सदा हमेशा बच्चे कहते हैं हमारे कदम हमेशा आगे बढ़ते रहेंगे और हम भारत का जंडा लहराएंगे प्यारे वच्चों इस कविता से हमें यह सिक्ष्या मिलती हैं अगर हमारे होसले बुलंद हैं तो हम हर मुसीबत का सामना कर सकते हैं धन्यवाद